अगर आप भी आम खाने के शौकीन हैं तो आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ क्विक डिज़र्ट। जी हाँ, मुंह में घुल जाती है और बहुत ही Unique Dessert है दोस्तों, फटाफट बनती है, बिल्कुल 10 मिनट में रेडी होती है। और इसका टेक्सचर देख रहे हैं, जैसे लग रही है ना बंगाल की जो आ, मलाई चमचम होती है ना, उस तरह का इसका टेक्सचर आया है। इसमें कोई भी हमने मिल्क पाउडर यूज़ नहीं किया, ना ही कोई छेना यूज़ किया है हमने और ना ही कंडेंस मिल्क यूज़ किया है। बहुत ही टेस्टी बनती है और देख सकते हैं ये इतनी क्रीमी और टेस्टी बनी है ना कि बस खाते जाएंगे लेकिन मन नहीं भरेगा। तो अच्छी लगी Recipe तो लाइक और कमेंट जरूर कीजिएगा दोस्तों, चैनल को जरूर subscribe करें। मैं हमेशा आपके लिए अच्छी अच्छी Recipe लेके आती हूँ। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इस Recipe को। यहाँ पर हमने लिए हैं पके हुए आम। जी हाँ, आम का सीज़न है और आम से बनी हुई Recipe ना शेयर करूँ तो कैसे हो सकता है। तो मैंने थोड़ा सा इनोवेटिव Recipe आपसे शेयर करने की कोशिश की है, तो जो आपको अच्छी लगेगी। तो यहाँ पर हम आम को इस तरह से कट कर लेंगे। आप भी बताएं दोस्तों कमेंट करके कि क्या आप भी घर में इस तरह से डिज़ाइनर आम को कट करते हैं कि या सिंपली इस तरह से बीच में से चीरा लगा देते हैं, है ना। तो मैं इस तरह से क्यों कट करें, क्योंकि मुझे इसके छोटे छोटे क्यूब्स भी चाहिए थोड़े से गार्निशिंग के लिए। तो इस तरह से कट करके कर लें और इस तरह से फैला के छोटे छोटे क्यूब्स को हम चम्मच की सहायता से बाहर निकाल लेते हैं और बाकी का हम इसे मिक्सर ग्राइंडर में डाल करके इसका पल्प बना लेंगे, है ना। तो जो छोटे छोटे क्यूब्स हैं उसे हम रख लेंगे गार्निशिंग के लिए और बाकी का ग्राइंड कर लेंगे। तो देखिए सभी निकल गए हैं और ग्राइंड भी हमने अच्छी तरह से यहाँ पे कर लिया है आम को। तो दो हमने आम लिए थे, ये लगभग पूरे एक आम का पल्प है, एक से ज़्यादा ही आम का पल्प है दोस्तों यहाँ पर, और थोड़े से क्यूब्स बचा के रख लिए। तो चलिए अब आगे का प्रोसेस हम देख लेते हैं। दूसरी तरफ हमने यहाँ पे लिया है चावल। जी हाँ, चावल जो खीर वाले चावल आते हैं या कोई भी चावल आप ले सकते हैं, बासमती राइस जो भी ले, ले मीठे वाले जो चावल आते हैं जिससे खीर बनती है वही ले। यहाँ दो चम्मच, चम्मच का साइज़ आपने यहाँ पे देख लिया है, टेबल स्पून से आप ले लें। इसे पानी में भिगो के रख दिया था, हल्की सी फूल गई है, इसी तरह से रख दिया था दोस्तों, कोई भी इसमें ये नहीं किया था। बस इसे मिक्सर ग्राइंडर में डाल दें और थोड़ा सा पानी डाल के इसे ग्राइंड करें। चाहे तो आप यहाँ पे थोड़ा सा दूध डाल के भी यहाँ पे ग्राइंड कर सकते हैं। तो ग्राइंड ज़्यादा नहीं, दो तीन पल्स में यहाँ पे ग्राइंड हो जाते हैं। बिल्कुल हमें फाइन पेस्ट नहीं बनाना है, हल्का सा दरदरा ही रखना है, ज़्यादा नहीं देख सकते हैं, हल्का सा दरदरा मैंने रखा है। अब चलते हैं गैस की तरफ। तो गैस पे यहाँ पे हमने थोड़ी सी घी डाली है और थोड़े से कटे हुए काजू और बादाम डाले हैं। इसे अच्छी तरह से हम रोस्ट कर लेते हैं, हल्का सुनहरा होने तक करेंगे। कोई भी डेजर्ट होता है ना दोस्तों, अगर उसमें ड्राई फ्रूट्स नहीं डलते हैं ना तो मज़ा नहीं आता है। तो ये कुछ अलग तरीके के डेजर्ट है, तो वीडियो को अंत तक देखिएगा, अभी बहुत सारे सरप्राइजेस बाकी हैं। थोड़ा सा और मैंने घी डाल दिया ताकि थोड़ा सा और ज़्यादा फ्लेवर आए। अगर आप नहीं खाना पसंद करते हैं तो इसे सिंपल रोस्ट कर लें बिना घी के भी। तो देखिए अब रोस्ट हो गए हैं। इस पैन से हम यहाँ पे सारे ड्राई फ्रूट्स को बाहर निकाल लेते हैं। अगर आपकी कोई भी डिमांडेड Recipe है ना दोस्तों तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट कीजिएगा, मैं आपसे ज़रूर शेयर करूँगी। अब उसी पैन में हमने यहाँ पे हाफ़ लीटर दूध लिया। हाफ़ लीटर से थोड़ा सा ज़्यादा है दोस्तों, है ना? तो लगभग एक लीटर से थोड़ा सा कम, इस तरह से मान लें। तो बस इसी में हम दूध को अच्छी तरह से बॉईल कर लेना है। आप हाफ़ लीटर लेके चले दोस्तों, नहीं तो कंफ्यूज हो जाएँगे, है ना? अब यहाँ पे जो हमने चावल को ग्राइंड किया था, उस डाल देते हैं अच्छी तरह से और हाई फ्लेम करके इसे अच्छी तरह से हम लगातार चलाते हुए कुक कर लेते हैं। तो ये लगभग पाँच मिनट में दोस्तों हमारा तैयार हो जाता है। जी हाँ, सिर्फ पाँच मिनट में ग्राइंड किया हुआ चावल है और फटाफट यहाँ पे अच्छी तरह से यहाँ पे कुक भी हो जाता है। तो कुक करने कुक कैसे होगा वो भी मैं आपको बताऊंगी कि कैसे चेक करें। तो देखिए हाई फ्लेम पे मैंने सारा काम किया है। अभी गैस का फ्लेम मैंने ऑफ़ कर दिया, ऑफ़ नहीं दोस्तों, स्लो कर दिया है ताकि मैं आपको आसानी से दिखा सकूं। तो देखिए इतना गाढ़ा यहाँ पे हो गया और थोड़ा सा दूध भी रिड्यूस हो गया है। तो देखिए छोटे छोटे जो दाने चावल के आपको दिख रहे हैं ना, बस इसे हाथों में इस तरह से लें और देखिए हल्का सा ये करेंगे ना, मैश करेंगे तो इस तरह से हो जाएगा। तो देखिए हमारा रेडी है। अब यहाँ पे लास्ट में हमने चीनी ऐड कर दी है, चार चम्मच चीनी ऐड किए, ज़्यादा नहीं करेंगे क्योंकि आम भी हमें इसमें डालना है। तो आम आपके मीठे होने चाहिए, खट्टे बिल्कुल भी नहीं होने चाहिए, है ना। तो चीनी डालने के बाद इसे अच्छी तरह से ठंडा आपको कर लेना है, यानी कि दूध की जो ये है ना पूरी अच्छी तरह से हमें पूरी अच्छी तरह से यहाँ पे ठंडी हो जाने के बाद ही इसमें हम मैंगो का पल्प डालेंगे। क्यों? क्योंकि अगर गर्म में ही डालेंगे ना तो कभी-कभी होते हैं ना कि दूध फटने का भी चांस रहता है। और आ, दोस्तों आप आम खाकर बिल्कुल चेक कर लें कि खट्टी तो नहीं है, उसी हिसाब से यहाँ पे आप चीनी भी ऐड करेंगे। मीठे आम का यूज़ करें, बहुत अच्छा टेस्ट आता है, अच्छी क्वालिटी का। अब इसमें जो हमने ड्राई फ्रूट्स रोस्ट किए थे उसे भी हम यहाँ पे ऐड कर देते हैं। थोड़ा सा मैं गार्निशिंग के लिए बचा ले रही हूँ। बस इसे अच्छे से हम विस्कर की सहायता से मिक्स करेंगे, चम्मच की सहायता से अच्छे से मिक्स नहीं होंगे। तो अब भी धीरे धीरे अभी ये और गाढ़ा होगा। मैंगो का पल्प भी डाला है और आप देखेंगे गाढ़ा होगा और जैसे ही इसे हम सेट करेंगे ना तो इस और भी गाढ़ा यहाँ पे होता जाएगा। बाकी का भी मैंगो पल्प था उसे भी ऐड कर दे रही हूँ, मुझे ऐसा लगा कि थोड़ा सा कम है तो और भी ऐड करें, यानी कि आप अपने श्रद्धा अनुसार यहाँ पे मैंगो का पल्प अच्छे से ऐड करें, यानी कितना आपको टेस्ट के हिसाब से खाना है। अब एक बात और शेयर करूँगी कि इसमें हमने फ्लेवर कुछ भी नहीं डाला, इसमें मैंगो का फ्लेवर है, इसमें ना ही इलायची पाउडर डाला है और ना ही कस्टर्ड डाला है। बिना कस्टर्ड पाउडर के ये हमारी इतनी अच्छी Recipe बनकर तैयार हुई है। देख सकते हैं कितना गाढ़ा है। फ्रिज में जब इसे सेट करेंगे ना ठंडा होने के लिए तो ये भी और गाढ़ी हो जाएगी। इसमें फ्लेवर के लिए हम ऐड करने वाले हैं वेनिला एसेंस। तो अब वेनिला एसेंस डालेंगे ना तो इसमें वेनिला फ्लेवर आएगा और इलायची डालेंगे तो इलायची का फ्लेवर आएगा। तो मैं डालने वाली हूँ वेनिला फ्लेवर। इसके दो कारण है दोस्तों कि अगर मैं फ्रिज में से सेट कर दूँगी ना फ्रीज़र में तो ये आइसक्रीम के रूप में भी खाया जा सकता है, है ना, इसलिए मैंने डाला और बच्चों को ख़ास तौर पे बहुत अच्छे लगते हैं। तो थोड़ी सी हेल्दी चीज़ मैंने बना के यहाँ पे रेडी की है, बच्चों को पता भी नहीं चलेगा कि इसमें चावल डाले हैं कस्टर्ड की जगह पे।
अब इसे मैं बॉल में ट्रांसफ़र कर लेती हूँ और इसे मैं फ्रिज में नहीं रख के फ्रीज़र में इसे मैं सेट करती हूँ ताकि जल्दी से ठंडी हो और जल्दी जल्दी मैं आपको सर्व करके दिखा सकूँ। तो इतने गाढ़े थे ना, जमने फ्रीज़र में रखने के बाद, यानी कि लगभग 10 से 15 मिनट सेट होने के लिए रखूँगी। दूसरी तरफ़ हमने जो बॉल्स बनाए थे ना, आपने देखे थे, वो छेने के बॉल्स नहीं थे, वो ब्रेड के बॉल्स थे। बस फ्रेश ब्रेड लेना है और इसके चारों कॉर्नर के जो ब्राउन पार्ट है, इसे हमें निकाल लेना है। तो इस तरह से निकाल लिया और इसके फिर से हमें चार भाग करने हैं इस तरह से। आप वाइट ब्रेड ले सकते हैं, बहुत लोग बोलेंगे कि अनहेल्दी होते हैं, मैदे के होते हैं, तो आप ब्राउन पार्ट्स भी ले सकते हैं यहाँ पे। देखिए इस तरह से हमने कर लिए हैं, बाकी का भी दो ब्रेड मैं कर लूँगी, तो तीन ब्रेड टोटल लिए हैं। साथ में स्टफिंग के लिए मैंने यहाँ पे नारियल का बुरादा लिया है लगभग दो चम्मच, और इसमें मैं डालूँगी मैंगो का पल्प, जो थोड़े से मैंने <laughs> बचा लिए थे, तो ज़्यादा नहीं, एक चम्मच ही मैंगो का मैं पल्प डालूँगी। आप इसकी जगह पे बहुत सारे यूज़ चीज़ यूज़ कर सकते हैं। और थोड़े से जो हमने खीर बनाई थी ना फिरनी दोस्तों, उसके थोड़े से यहाँ पे मैंने लिक्विड ली है और इसे मिक्स कर ले रही हूँ। यहाँ पे आप मैंगो के चंक्स नहीं तो ड्राई फ्रूट्स आप इसमें फिल कर सकते हैं। तो चलिए ये रेडी हो गया स्प्रेड करने के लिए। तो बस ब्रेड के बीच में इस तरह से हमें स्प्रेड करते जाना है ये नारियल का मिक्सचर। तो देखिए जिस तरह से बटर लगाते हैं ना, बस इसी तरह से चारों तरफ से बटर के हिसाब से थोड़ा सा मोटा लेयर यहाँ पे लगा दिया है और दूसरी ब्रेड से इस तरह से हम सैंडविच के रूप में बना देंगे। इसी तरह से लगाते जाए और इस तरह से। अभी आपको लग रहा है थोड़ा सा कम पड़ गया है, सही में मैंने थोड़ा सा कम बना लिया है, थोड़ा सा अब ज़्यादा बना के तैयार करना। <laughs> एक में नहीं भर पाया था दोस्तों, तो मैंने उसमें ड्राई फ्रूट्स भर दिया है, यानी कि ड्राई फ्रूट्स लगा दिया है। अब दूसरी तरफ मैंने यहाँ पे नॉर्मल टेम्परेचर का दूध लिया है। क्या करूँगी, इसमें डिप करूँगी, अच्छे से डिप करूँगी ताकि अच्छे से दूध को एब्जॉर्ब कर ले और इसका एक बॉल्स बनाकर तैयार कर लूँगी। छोटे छोटे बॉल्स यहाँ पे बनकर तैयार हो जाते हैं। अच्छे से प्रेस करते हुए, मुझे इसका चिकना बॉल्स बनाना था ना, तो अच्छे से मैं इसमें डिप करके दूध में अच्छे से डिप करके मैं बनाई। दूध में चीनी वगैरह नहीं डाली है, ऐसी चीनी बहुत सारी है दोस्तों। फिरनी में भी है, मैंगो भी मीठा है, तो ज़्यादा मीठा नहीं अच्छा लगेगा। देखिए कितने अच्छे से बन गए ना। थोड़ा सा और मैं चिकना कर ले रही हूँ, तो दूध में डालने के बाद फिर से इसे मैं स्क्यूज़ करके फिर से अच्छी तरह से यहाँ पे गोल का शेप दे दूँगी। एकदम छोटे छोटे बॉल्स यहाँ पे बन के तैयार हो गए हैं, एकदम बिल्कुल सॉफ्ट और मॉइस्ट। इसी तरह से बाकी बना लेंगे। दूसरी तरफ मैंने सर्विंग के लिए यहाँ पे मिट्टी के सकोरे लिए हैं, छोटे छोटे आते हैं, बहुत ही खूबसूरत लिखते हैं। अगर इसमें सर्व करेंगे ना तो क्या होता है, मिट्टी के थोड़ा सा अर्दी फ्लेवर आता है, थोड़ा सा बहुत ही देसी स्टाइल से। तो बस इसमें हमने यहाँ पे डाल देना है हमारी मैंगो फिरनी। फिरनी अलग होती है, चावल को पीस कर बनती है और खीर अलग होती है दोस्तों। तो इसमें हमने यहाँ पे छोटे-छोटे जो ब्रेड के बॉल्स बनाए थे ना, वो हमने इसमें डाल देने हैं। और ये अलग से जो फिरनी रखी है ना, उसको आप ऐसे भी खा सकते हैं। तो बस ये हमारी बन गई है। बंगाल में एक मिठाई बनती है चमचम, मलाई चमचम दोस्तों, बिल्कुल ऐसा ही क्रीमी टेक्सचर होता है, लेकिन उसमें थोड़ा सा छेना का रहता है फ्लेवर।
तो अलग है, थोड़ा सा ब्रेड का है। तो देखिए ड्राई फ्रूट से थोड़े से आम से क्यूब्स जो हमने अलग से बचा के रखे थे, चेरी से चेरी भी डाला है इसमें मैंने थोड़े से कलरफुल के लिए, नहीं तो आप इसमें अनार के दाने भी ऐड कर सकते हैं और पिस्ता से गार्निश किया। ट्राई कीजिए।